किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नए भारत की प्रियोक शाला में केडर को यही पढ़ाया जाता है यह वो क्या रहा है रूह भी कहब जाती है वो अलपाद सुनके में राद बर सो नहीं पाया दिमाग की निस्फटने को तयार थी है मेरी जब मेरे जैसे चुने व होगी इस सदन को भी छोड़ने पर विचार कर रहा हूँ क्योंकि ये एक सब्बे समाज में बरदाश्ट नहीं किया जा सकता सुबा से इंतजार कर रहा था आदर निये लोकसवाई स्पीकर साथ से मिलने के लिए अनफॉर्चुनेटली वो उपलब्द नहीं हुए हाउज म मैं पार्लेमेंट से अभी उनके आफिस में अपना खत रिसीव कराकर के आ रहा हैं और मुझे उमीद ही नहीं पूरा यकीन है कि आदर निये लोकसवाई स्पीकर कल की घटना का संग्यान लेते हुए जो उचित कार रवाई है वो करेंगे मैंने नोटिस दिया है क्योंकि सब चीज रिकॉर्ड पे है और ये पहली बार हुआ है कि एक चुने हुए सांसत के खिलाफ इतनी अमर्यादित भाशा इस तरीके की धंकी मैं पूछना चाहता हूँ क्या आरेसस की शाखाओं में क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नए भारत की प्रियोक शाला में केडर को यही पढ़ाया जाता है जिस तरीके का कल दुनिया की लोकतंत्र की वी अर मदर आफ डेमोक्रेसी अकॉर्डिंग टॉणरबल प्राइम इनिस्टर और प्राउड अफ इट उस मदर आफ डेमोक्रेसी के टेंपल में एक चुने हुए सांसत के खिलाफ जिस तरीके के अलफाज कि यह हो क्या रहा है रूह भी कहब जाती है वह अलफाज सुनके में राद बर सो नहीं पाया दिमाग की निस्फटने को तैयार थी है मेरी मैं इंतजार कर रहो हूँ कि मैं करूं तो करूं क्या जब मेरे जैसे चुने हुए व्यक्ति की इस्थिती आज इस देश में यह है तो एक काम आदमी के इस्थिती क्या होगी मुझे उमीद है कि मेरे साथ न्याय होगा अधरने स्पीकर साब कारवाई करेंगे नहीं तो मैं भरे मन से इस सदन को भी छोड़ने पर विचार कर रहा हूँ क्योंकि ये एक सब्बे समाज में बरदाश्ट नहीं किया जा सकता क्या है क्या हम इसलिए चुन के आते हैं क्या देश को आजादी इसलिए दिलाई गई थी क्या हमारे पुर्खों ने कुर्बानिया इसलिए दी थी इस देश की आजादी के लिए कि जब हमारे प्रतिनिदी चुन करके जाएंगे तो उनको ये सुनना एको मिलेगा दुनिया के अंदर आज देश की क्या तस्वीर आपने खीच के रख दिये महिलाओ को आरक्षन इस ये स्पेशल सेशन था कि 75 साल अम्रत काल में हम गए हैं पार्लेमेंट की नई बिल्डिंग में हम गए हैं महिलाओ के आरक्षन के लिए ये संसत का सत्र विशेश रूप से बुलाया गया वह आरक्षन कम मिलेगा दोजार उनतिस में लाग होगा दोजार चौटिस में होगा या दोजार सेटालिस में होगा अभी उस पर सवाल या निशान है मैं उसमें नहीं जाना चाहता लेकिन मुझे तो ऐसा लग रहा है कि क्या ये स्पेशल सेशन इस देश के चुने हुए एक सांसत को उसकी कम्यूनिटी से लिंक करके उस पर इस तरीके का अटेक करना सोज भी नहीं सकता मैं सोज भी नहीं सकता इन्होंने केवल मुझे या मेरे फॉलोवर्स को ही नहीं पूरे देश को शर्मसार किया है पूरे देश की आत्मा को शर्मसार करने का काम किया है अब बस देखना इतना है कि रमेश विदूरी जी के खिलाप ओनरेबल मेंबर आफ पार्लेमेंट लोगसभा के खिलाप उनकी पार्टी कोई कारवाई करती है या नहीं या देश ये इंतजार करे कि कब उनका प्रमोशन होकर के उनको केंद्रे मंत्री मंदल में शामिल किया जाएगा क्योंकि शायद ये कॉम्पिटीशन हो गया है भाचपा के नेताओं में कि आप ऐसा कीजिए आप ऐसे बियान दीजिए पहले तो संसत के बहार ही होते थे अब संसत के अंदर भी मारने की धंकिया दी जा रही हैं बहार तो धंकिया बहुत बार नेताओं ने इनके मंत्रियों ने सब ने दी हैं लेकिन ये सोचना पड़ेगा कि हम इस देश को अमरतकाल में किस तरफ ले जा रहे हैं सरकम्स्टांसिस कुछ नहीं था हम तो हम तो चंद्रियान पर चर्चा चल रही थी देश को गौरव है हर कोई देश के साइंटिफिक कम्मुनिटी को बधाई दे रहा था हमने भी पार्टिसिपेट किया जब बीजेपी के सांसत रमेश विदूडी जी बोलने को खड़े हुए तो उन्होंने अपने भाशन की शुरुवात में कुछ ऐसे अलफाज यूज किये खास तोर से आदने प्रधान मंत्री जी के बारे में कि लोग विपक्ष को एड्रस करते वे कि कुछ लोग इस देश में कि ऐसा है कि सोचते हैं मतलब मैं वो अलफाज यूज नहीं कर सकता कि हमारे देश के आदने प्रधान मंत्री को कि उस रेफ्रेंस में वो वीडियो है मैं अपने मुंसे नहीं कहना चाहरा है वो वीडियो को देखिए मैंने जो अब्जेक्ट किया मैंने कि आप देश के चुनेवे प्रधान मंत्री जी के बारे में को इस रेफ्रेंस में नहीं एड्रस कर सकते यह अन पार्लेमेंटरी शब्द है उस पे वो रियक्ट करके जो भाशन है वो सब के साथ क्योंकि सब चीज रिकॉर्ड पर है कि नरेंदर मोदी जी के सरकार के दो पूर्ट कैबनेट कुलीक्स उनके पीछे बैठेवे हैं और वह सरह थाक हमार के जो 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 बहुत अच्छी तरीके से हर्षवर्दन जी दिखाई दे रहे हैं रभी शंकर प्रसाद जी उसमें दिखाई दे रहे हैं खिल खिलाते हुए यह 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 दानिश अली के बारे में जो हो रहा हो कोई वह एक मेंबर आफ पार्लेमेंट की हैस्च से हुं मैं किसी पार्टी की यह यह सदन की मर्यादा का उलंगन है और और बीजेपी की सांसत वरिष्ट नेता बैठ के पीछे पेट थप तवारे की बहुत अच्छा तुम ब रक्षा मंत्री जी ने रक्षा मंत्री जी ने जब हम वह प्रोटेस्ट करते रहे तब रक्षा मंत्री जी उठे और उन्होंने कहा कि मैंने ऐसा मैंने सुना नहीं है मैंने सुना नहीं है लेकिन अगर कुछ ऐसा कहा है जिस्से हमारे विपक्ष के सांसत के को ठेस पहुची है तो मैं खेद व्यक्त करता हूं सुना नहीं रिकॉर्ड पे है अगर कहा है कि आप विपक्ष के नेता को लोगसभा में विपक्ष के नेता को यही सरकार मोशन मूव करके जो है करा देती है खाली कंपेर करने के लिए प्रदान मंत्री जी को किसी भगोले के रेफरेंस कि अभी भी दूसरे हाउस में दो मेंबर सस्पेंड हैं आप आवाज दबाना चाहते क्योंकि दानी शेली विपक्ष का सांसद होने के नाते सरकार को लगातार जो है टोस पर रखता है जो जो मेरा दायत तो है उसको में निभाता हूं और निभाता रहूंगा करें कि अगर सदन में महोदे कारवाई नहीं करेंगा सभाबती तो आप भरे मंग से सदन सब्सक्रा चोड़ने पर विचार कर रहें ताइम लाइन नहीं नहीं मैं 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 ऐसे मतलब अगर मेरे राइट स्वाप प्रोटेक्ट नहीं होंगे जो आजादी मिली हमें जो बाबा साब डॉक्टर भीम राओं बेटकर उनके साथियों ने जो सम्विधान लिखा अगर उसके तहट चुनके जाने वाले पृतिनिधियों के साथ सत्तापक्ष ये करेगा सत्तापक्ष का सांसद ये करेगा तो मेरे पास उस सदन को छोड़ने के अलावा और कुछ नहीं है क्या क्या छोड़ूं उस सांसद ने तो ये भी कहा कि बाहर निकल बाहर निकल के लिए किसके पास जहू प्रोट्टेक्शन के लिए कि कि है त्क में क्योंकि अदर्निय लोग सबहरे सपीकर हमारे जो है है घाइड है हमाने हमें आइड भुर्टेक्ट करते हैं हमें पूरी आशा है पूरी उमीद है कि वो हमारे अख्तियारातों को जो हमारे उनको वह वह जो है आ बचाइंगे वन्हें कि इसे चलेगा आपकर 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 करने के लिए कि मुझे मैंने दौनों बाद मैंने दोनों चीज के लिए चिटी दी है फिए कि जो इनों ने जो भूंघ के सांसर्थ मेरे बारे में मर्य यादित भाषा का उपयोग किया है सब् kicking किया जाए मैंने यह भी कर आई है और मैंने प्रिविलेज मोशन प्रिविलेज का नोटिस भी दिया है अब यह अधरने स्पीकर साथ का प्रोरोगेटिव है कि वो क्या कारवाई करते हैं अगर यह स्पीच नहीं है जो कल सदन के अंदर हुई है तो मैं समझता हूं कि देश में कोई और हेट इस पीच तो होई नहीं सकती जब भाजपा मेरी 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 किस से बात हुई है किस से नहीं बात हुई है मेरा मोबाइल मैं मैं किसी से भी बात करने से पहले में हमारे जो संग्रक्षक हैं लोक सवा के speaker मैं उन से मिलना चाहता था उनके पास गया था लेकिन unfortunately वो आज दफ्तर नहीं आए मैं इंतजार करता रहा मैं अपने पत्र जो है दफ्तर में रिशीव कराकर क्या आ गया हूं